शिव बाबा याद है ना? शिव बाबा ने कहा इस बेहद के ड्रामा को तुम्हें अच्छी रिती समझना है सदा बुद्धी में रहे यह बना बनाया अनादी अविनाशी ड्रामा है यह शुरू कब हुआ और बंद कब होगा यह सवाल कभी उठना नहीं चाहिए सर्व की सदगती करने वाला शिरी शिरी एक शिव बाबा ही है वही तुमको शिरी लक्ष्मी शिरी नारैन जैसा बनाते हैं लास्ट में बाबा ने कहा हे मीठे बच्चों अगर इस अंतिम जनम में ब्राह्मन बनकर काम पर जीत पहन ली तो जगत जीत बन जाएंगे तुम पवित्रता धारन करते हो देवता बनने के लिए भले टाइम तो लगता है परंतु पावन बनने का पूरा पुरुशार्थ करना है बाबा आये ही है आत्मा रूपी कपड़े को साफ करने अर्थात पावन बनाने अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से बाबा ने कहा मीठे बच्चे तुम बाप से भक्ती का फल लेने आये हो जिन्होंने जास्ती भक्ती की होगी वही ज्यान में आगे जाएंगे प्रश्न कल्यूगी राजाई में किन दो चीजों की जरूरत रहती है जो सत्यूगी राजाई में नहीं होगी उत्तर कल्यूगी राजाई में पहला वजीर और दूसरा गुरू की जरूरत रहती है सत्यूग में यह दोनों ही नहीं होंगे वहां किसी की राय लेने की दरकार नहीं क्योंकि सत्यूगी राजाई संगम पर बाप की शिरिमत से स्थापन होती है ऐसी शुरिमत मिलती है जो 21 पीड़ी तक चलती है और सब सदगती में हैं इसलिए गुरू की भी दरकार नहीं है ओम शान्ती ओम शान्ती का अर्थ क्या है स्वधर्म में बैठो या अपने को आत्मा समझ बैठो तो शान्त में बैठेंगे इसको कहा जाता है स्वधर्म में बैठना भगवानु वाज स्वधर्म में बैठो अभी तुम्हें बेहद का बाप बेहद की पढ़ाई पढ़ाते हैं क्योंकि बाप बेहद का सुख देने वाला है पढ़ाई से सुख मिलता है न अब बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझ प्रजापिता ब्रह्मा के बच्चे तुम ब्रह्मन ठहरे फिर तुमको देवता बनना है। कल्युगी सब हैं कुखवनशावली। साधू, संत, रिशी, मुनियादी सब द्वापर से लेकर कुखवनशावली बने है। यहां आते ही नहीं हैं। यहां आते हैं ज्ञान मारगवाले। तुम आते हो बेहद के बाप से भक्ती का फल लेने। अब भक्ती का फल कौन लेंगे? जिसने सबसे जास्ती भक्ती की होगी। वही पत्थर से पारस बुद्धी बनते हैं। वही आकर ज्ञान लेंगे। क्योंकि भक्ती का फल भग्वान को ही आकर देना है। ये अच्छी रिती समझने की बाते हैं। अभी तुम कल युगी से सत्युगी, विकारी से निर्विकारी बनते हो। अथ्वा पुरुश्योत्तम बनते हो। तुम आये हो ऐसा लक्ष्मी नारैन जैसा बनने के लिए। ये भगवान भगवती हैं तो जरूर इन्हों को भगवान ही पढ़ाएंगे। भगवान वाज। परंतु भगवान किसको कहा जाता है। भगवान तो एक होता है। भगवान कोई सैकडों हजारों नहीं होते हैं। मिट्टी पत्थर में नहीं होते हैं। बाप को न जानने के कारण भारत कितना कंगाल बन पड़ा है अब बच्चे जानते हैं भारत में इनकी अर्थात लक्ष्मी नारैन की राजधानी थी इन्हों के बाल बच्चे आदी जो भी थे राजधानी के मालिक थे तुम यहां आए ही हो राजधानी के मालिक बनने लिए यह अभी तो नहीं है ना भारत में इन्हों का राज्य था बच्चों को समझाया जाता है जब इन देवी देवताओं की राजधानी थी सूर्य वन्षी और चंदर वन्षी थे तब और कोई धर्म नहीं था इस समय फिर और सब धर्म है यह धर्म है नहीं यह जो फाउंडेशन है जिसको थुर कहा जाता है इस समय मनोश्य सुरिस्टी रूपी जाड का थुर सारा सड गया है बाकी सब खड़े हैं अब उन सब की आयू पूरी होती है यह मनोश्य सुरिस्टी रूपी वेराइटी जाड है भिन नाम रूप देश काल अनेक अनेक है न कितना बड़ा जाड है बाप समझाते हैं कल्प कल्प यह जाड जड़डी भूत तमो प्रधान हो जाता है तब फिर मैं आता हूं तुम मुझे पुकारते हो बाबा आओ हम पतितों को आकर पावन बनाओ हे पतितपावन कहते हैं तो निराकार बाप ही याद आता है साकारी तो कभी याद नहीं आएगा पतितपावन सदगती दाता है ही एक जब सत्युग था तो तुम्हारी सदगती थी अभी तुम पुरुशोत्तम संगम युग पर बैठे हो बाकी ओर सब कल युग में है तुम हो पुरुशोत्तम संगम युग पर उत्तम ते उत्तम पुरुश वह उँचते उँच गया जाता है एक भगवान उँचा तेरा नाम उँचा तेरा धाम उँचे ते उँचे रहते हैं ना परमधाम में यह बड़ा सहद समझने का है सत्युग त्रेता द्वापर कल युग फिर है संगम युग इसका किसको पता नहीं ड्रामा में यह भक्ती मार्ग भी बना हुआ है ऐसे नहीं कह सकते कि बाबा फिर यह भक्ती मार्ग क्यों बनाया है यह तो अनादी है मैं बैठ तुमको इस ड्रामा का राज समझाता हूं मैंने बनाया हो तो फिर कहेंगे कब बनाया बाप कहते हैं यह अनादी है ही शुरू कब हुआ यह सवाल नहीं आ सकता अगर कहेंगे फलाने समय शुरू हुआ तो कहेंगे बंद कब होगा परंतु नहीं यह तो चक्र चलता ही रहता है तुम चित्र भी बनाते हो ब्रह्मा विष्णु शंकर का यह हैं देवताई त्रिमूर्ती दिखाते हैं उसमें उंच ते उंच शिव को दिखाते नहीं है उनको अलग कर देते हैं ब्रह्मा द्वारा स्थापना सो तो अब हो रही है तुम अपनी राजधानी स्थापन कर रहे हो राजधानी में तो सब प्रकार के पद होते हैं प्रेजिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर है चेफ मिनिस्टर है यह सब होते हैं राये देने वाले सत्यूग में राये देने वाले कोई जाहिये नहीं अभी जो तुमको राय अत्वा शिर्मत मिलती है वह अभिनाशी बन जाती है अभी देखो कितनी राय देने वाले हैं धेर के धेर हैं पैसे खर्च कर मिनिस्टर आदी बनते हैं राय देने के लिए खुद गवर्मेंट भी कहती है यह करप्टिव है बहुत खाते हैं यह तो है ही कल्यूग वहाँ तो ऐसे होते नहीं वजीरादी की दरकार नहीं रहती यह मत 21 जनम चलती है तुम्हारी सद्गती हो जाती है वहाँ तो गुरू की भी दरकार नहीं रहती सत्यूग में न गुरू न वजीर रहता है अभी तुमको शिरिमत मिलती है अविनाशी 21 पीड़ी के लिए 21 बुढ़ापे के लिए बुढ़ाबन फिर शरीर छोड जाए बच्चा बनेंगे जिसे सर्प एक खाल छोड फिर दूसरी लेते हैं बाप समझाते हैं भगवान को बुलाते हैं आकर मूत पलेती कपड़ा हम आत्माओं का धुलाई करो हम सब आत्माओं के बाबा आकर हमारा कपड़ा साफ करो शरीर तो नहीं धोना है आत्माओं को धोना है क्योंकि आत्मा ही पतित बनी है पतित आत्माओं को आकर पावन बनाओ तो बाप बच्चों को समझाते हैं मीठे मीठे बच्चों मुझे यहां आना पड़ता है मैं ही ग्यान का सागर हूँ पवित्रता का सागर हूँ तुम बेहद के बाप से बेहद का वर्सा लेते हो हद के बाप से हद का वर्सा मिलता है हद के वर्से में दुख बहुत है इसलिए बाप को याद करते हैं अथा दुख है बाप ने कहा है यह पांच विकारों रूपी रावन तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन है यही आदी मध्य अंत दुख देते हैं हे मीठे बच्चों अगर इस जनम में ब्राह्मन बनकर काम पर जीत पहने तो जगत जीत बनेंगे तुम पवित्रता धारन करते हो देवता बनने के लिए तुम आए हो आदी सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना करने यह है पुरुशोत्तम संगम युग इसमें पुरुशार्थ कर पावन बनना है कल्प पहले जितने पावन बने थे सुर्य वनशे चंदर वनशी घराने के वह जरूर बनेंगे टाइम तो लगता है ना बाप युकती बहुत सहज बताते हैं अब बाप के बच्चे तो बने हो यहां तुम किसके पास आए हो वह तो है निराकार उसने इस शरीर का लोन लिया है वह खुद बताते हैं यह है बहुत जनमों के अंत के भी अंत का जनम तो यह हुआ सबसे जास्ती पुराना तन मैं आता ही हूँ पुरानी रावन की आसुरी दुनिया में और फिर उनके शरीर में जो अपने जनमों को नहीं जानते हैं यह है बहुत जनमों के अंत का जनम जबकि इनकी वानप्रस्थ अवस्था है तब मैं प्रवेश करता हूँ गुरु भी हमेशा वानप्रस्थ अवस्था में किया जाता है कहते हैं न साथ तो लगी लाठ घर में रहेंगे तो बच्चों की लाठ लगेगी इसलिए भागो घर से बच्चे ऐसे होते हैं जो बाप को लाठी मारने में भी देरी नहीं करते हैं कहेंगे कहां मरे तो धन हमको मिले वानप्रस्थियों के बहुत सत्संग होते हैं तुम जानते हो सर्व का सद्गती दाता एक है वह संगम युग पर ही आते हैं सत्युग में जब तुम सद्गती पाते हो तो बाकि सब शान्तिधाम में रहते हैं इसको कहा जाता है सर्व की सद बाप के सिवाई और तो कोई भी सद्गती दाता हो नहीं सकता ना किसको शिरी कह सकते हैं ना शिरी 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 अर्थात सुरेष्ठ होते हैं देवताईं शिरी लक्षमे शिरी नारायन उनको कहा जाता है उन्हों को बनाने वाला कौन शिरे शिरे शिप बाबा को ही कहना चाह तो बाप भूलें सिद्ध कर बताते हैं, तुमने इतने गुरू किये, फिर भी ऐसा ही होगा, तुम फिर वही गुरू आदी करेंगे, चक्र फिर वही रिपीट होगा, जब तुम स्वर्ग में रहते हो, तो वहां हो सुख धाम में, पवित्रता, सुख, शान्ती सब वहां है, वहां जगडादी होता नहीं, बाकि इतने सब शान्ति धाम में चले जाते हैं, भल सत्युक को लाखों वर्ष कह देते हैं, बाप कहते हैं, लाखों वर्ष की बात है ही नहीं, यह तो 5000 वर्ष की बात है, कहते भी हैं, मनश्य के 84 से जनम, दिन परती दिन, सीढ़ी नीचे उ एक्टर्स होकर ड्रामा के क्रियेटर, डायरेक्टर, मुख्य एक्टर को न जाने तो क्या कहेंगे? बाप कहते हैं, इस बेहद के ड्रामा को कोई भी मनुष्य मात्र नहीं जानते हैं. यह बाप आकर समझाते हैं, कहते भी हैं, शरीर लेकर पाल्ट बजाते हैं. तो नाटक हुआना, नाटक के मुख्य एक्टर्स कोन हैं, कोई बता नहीं सकेंगे. अभी तुम बच्चे जानते हो, यह बेहद का ड्रामा कैसे जू मिसल चलता है, टिक टिक होती रहती है. मुख्य है, उँच्ते उँच्च बाबा, जो आकर समझाते भी हैं, और सर्व की सद्गती भी करते हैं. सत्यू में दूसरे कोई होते नहीं, बहुत थोड़े हैं. वह थोड़े जो होंगे, उन्होंने सबसे जास्ती भक्ती की होगी. तुम्हारे पास प्रदर्शनी वे म्यूजियम में आएंगे वह जिन्होंने बहुत भक्ती की हैं. एक शिव की भक्ती करना, इसको कहा जाता है अव्यभीचारी भक्ती. फिर बहुतों की भक्ती करते व्यभीचारी बन पड़ते हैं. अभी तो बिल्कुल ही तमोप्रधान पहले सतोप्रधान भक्ती थी, फिर सीड़ी नीचे उतरते तमोप्रधान बने हैं. ऐसी हालत जब होती है, तब बाप आते हैं सबको सतोप्रधान बनाने. इस बेहद के ड्रामा को भी तुम अभी जानते हो. अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया. धारणा के लिए मुख्ये सार. पहला अभी पवित्रता का वर्सा लो अर्थात काम जीत बनो तब जगत जीत बन सकेंगे। दूसरा, बेहत बाप से पढ़ाई पढ़कर स्व्यम को कोडी से हीरे जैसा बनाना है। बेहत का सुख लेना है, नशा रहे, मनुष्य से देवता बनाने वाला बाप अभी हमारे सम्मुख है, अभी है हमारा यह सर्वत्तम ब्रह्मन कुल। वर्दान, ज्यान संपन दाता बन, सर्व आत्माउं के प्रती, शुभ चिन्तक बनने वाले, स्रेष्ठ सेवाधारी भव। बाबा ने कहा, शुभ चिन्तक बनने का विशेश आधार, शुभ चिन्तन है, जो व्यर्थ चिन्तन वपर चिन्तन करते हैं, वह शुभ चिन्तक नहीं बन सकते। शुभ चिन्तक मनियों के पास, शुभ चिन्तन का शक्तिशाली खजाना सदा भरपूर होगा। भरपूरता के कारण ही, औरों के प्रती शुभ चिन्तक बन सकते हैं। शुबचिंतक अर्थात सर्व ज्यान रत्नों से भरपूर ऐसे ज्यान संपन्न दाता ही चलते फिरते हर एक की सेवा करते स्रेष्ठ सेवाधारी बन जाते हैं। स्लोगन विश्व राज्य अधिकारी बनना है तो विश्व परिवर्तन के कारिये में निमित बनो। विश्व राज्य अधिकारी बनना है तो विश्व परिवर्तन के कारिये में निमित बनो। ओम शान्ती आज का ज्यानमोती मदुबन निवासियों के लिए बहुत विशेश है। उनकी बाबा ने क्या महिमा की और क्या डिरेक्शन दिया। यह जानने के लिए सुनते हैं आज का अव्यक्त ग्यानमोती। लिए्ट के लास प्यामोती आज का जान से जाएल से बना देने के लिए सा цвет विए सुर्णा हैं आज कैї जारेक्शन देंगरभामोती। DIYमोती आज का जाफ्यक्त विझत विए में इला और सुन देरेक्त विएटासियों देक्ते हैं विएलिए साथन में ज curiosals序ms 표ig